गुड बॉर्निंग बेटा आज बेटा मैं आपको क्या करवाऊंगी तीन अक्षनों का ही जोड तीन अक्षनों बारे शवदी कर रहे हैं हम तो देखेंगे सबसे पहले नंबर बन के उपर है प तो बेटा सभी बच्चे ऐसे रीड किया करेंगे ठी कहना प जमा ल जमा म तो क क्या बन गया यह जमा के चिन जो वो नहीं आपने लिखने होते हैं इस साइड को और आपने कठा करके लिखना है यहां पे बरावरे का चिन लगाना है इसको बरावरे बोलते हैं ठीक है यही अक्षर जो है वो आपने इदर लिखने होते हैं ठीक है प तो यह देखो प है य ये ल, तो ये ल, और ये आगे म, तो क्या बनेंगिया, पल, म, पलम, ऐसे पढ़ने है, ठीक है, आगे है, न, जमा, म, जमा, क, ठीक है, आपने जब लिखना अपता है, तब तो ब्राबरा कर्चीन रगाया करो, ऐसे बोरना नहीं, आपने ऐसे बोरना है, न, जमा, म, जमा, क, फिर बोलेंगे आप नमक यदि आप इस साइड देखेंगे तो ये बना नमक सेम है ना इदर नमक है तो ये भी नमक है एक जैसे हैं इसलिए हमने इदर बरावर का चिन लगाया होता है यहां भी वैसे ही है और इदर भी वैसे ही है आगे है नमबर तीन के उपर म जमा द जमा न तो क्या बना म द न मादन क्या बन गया मादन नमबर चार के उपर है क जमा ल जमा म तो क्या बना कलम कलम नमबर पांच के उपर है द जमा म जमा क तो क्या बना द म क दमक आगे है ग जमा म ये म मचली है इस वात का ध्यान देखना ये म मचली है म ग म जमा न तो क्या बन गया गमन आगे है ज जमा ग नमबर साथ के उपर क्या है ज जमा गर जमा न तो क्या बन गया जगन क्या बन गया जगन ठीक है बेटा तो आपने एस इस को पढ़ना है और लिखना है ठीक है बेटू क्या कर दिल झाओ कर रांजना क्या भीट कर रांज है जमाथ। आपस्ली है कर लिए भाल क Efendimiz देखना है